राजभाषा राजभाषा बनाया जाए। राजभाषा अर्थात जिस जिस भाषा में शासन का कार्य होता है शासन का राजकाज चलता है, वो भाषा राजभाषा कहलाती है। तो वो कौन सी होनी चाहिए? तो इस पे एक बहुत लंबी बहस चली थी, कई लोगों ने अपने अपने मत दिए थे। तो उसको ही हम आगे देखते हैं कि हिंदी को राजभाषा के रूप में स्वीकारा जाने का औचित्य। यद्यपि भारत एक बहुभाषी देश था, किंतु लंबे समय, लंबे काल से हिंदी या उसके स्वरूप इसके बड़े भाग पर संपर्क भाषा के रूप में प्रयुक्त होता था। भक्ति काल में उत्तर में से दक्षिण तक, पूरब से पश्चिम तक अनेक संतों ने हिंदी में अपनी रचनाएँ की। स्वतंत्रता आंदोलन में हिंदी पत्रिका ने महान भूमिकाएँ अदा की। तो राजा राममोहन राय, स्वामी दयानंद सरस्वती, महा, महात्मा गांधी, सुभाष चंद्र बोस, सुब्रमण्यम भारती आदि अनेकों अनेक लोग थे जिन्हों, जो हिंदी को राष्ट्रभाषा के पद पर प्रतिष्ठित करने का सपना देखा था। महात्मा गांधी ने 1917 में भरूच में गुजरात शैक्षिक सम्मेलन में अपने अध्यक्षीय भाषण में राष्ट्रभाषा की आवश्यकता पर बल देते हुए कहा कि भारतीय भाषाओं में केवल हिंदी ही एक ऐसी भाषा है जिसे राष्ट्रभाषा के रूप में अपनाया जा सकता है, क्योंकि यह अधिकांश भारतीयों द्वारा बोली जाती है। यह समस्त भारत में आर्थिक, धार्मिक और राजनीतिक संपर्क माध्यम के रूप में प्रयोग के लिए सक्षम है तथा इसे सारे देश के लिए सीखना आवश्यक है। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी ने राष्ट्रभाषा के नियम निम्नलिखित लक्षण बताए। निम्नलिखित लक्षण बताएँ, जिसमें सबसे पहला था प्रयोग करने वाले के लिए वह भाषा सरल होनी चाहिए। उस भाषा के द्वारा भारतवर्ष का आपसी धार्मिक, आर्थिक और राजनीतिक व्यवहार हो सकना चाहिए। तीसरा, यह ज़रूरी है कि भारत के बहुत से लोग उस भाषा को बोलते हों। चौथा, राष्ट्र के लिए वह भाषा आसान होनी चाहिए। पांचवा, उस भाषा का विचार करते समय किसी क्षणिक या अल्प स्थायी स्थिति पर ज़ोर नहीं देना चाहिए। तो ये सारी मुख्य बातें थी जिसके आधार पर राष्ट्रपिता महात्मा गांधी ने कहा कि एक राजभाषा होनी चाहिए। फिर अनुच्छेद तीन सौ की राजभाषा अनुच्छेद, इसको हम आगे पढ़ेंगे क्योंकि आगे हमारे पास पॉइंट्स हैं जिनमें हमको इसको विस्तार से पढ़।